नमस्कार दोस्तों, स्वागत इस नई वीडियो में बात करने वाले हैं। अगर आप OFSS के माध्यम से ग्यारहवीं में एडमिशन लेना चाहते हैं तो किस प्रकार से आप मोबाइल से फॉर्म को फिल करेंगे, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको जो है एक लाइव फॉर्म फिल करके बताऊंगा। रजिस्ट्रेशन से लेकर प्रिंट आउट तक, पेमेंट जमा करने तक का जो है संपूर्ण जानकारी मिलेगा। अभी जो है वेबसाइट बहुत ही अच्छे स्मूथली वर्क कर रही है। अब आप जो है फॉर्म को इजिली अप्लाई कर सकते हैं। पहले कई सारे प्रॉब्लम आ रहे थे, सेव का ड्राफ्ट का ऑप्शन आ रहा था, प्रॉब्लम आ रहा था, कई सारे प्रॉब्लम आ रहे थे, लेकिन अब जो प्रॉब्लम नहीं आ रहा है, आप आसानी से फॉर्म को भर सकते हैं। सबसे पहले हम ये जानते हैं कि आपको इस वेबसाइट पे आना कैसे है। आप अपने जो है मोबाइल में एक गूगल क्रोम होता है, गूगल क्रोम ओपन करेंगे या गूगल में भी जाके आप लिखेंगे ना O F S S Bihar dot in, तो आपका ये वाला वेबसाइट खुल जाता है। या मैंने आपको लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया इस वेबसाइट का, आप आ जाएंगे यहाँ पे। अब यहाँ पे आने के बाद से कुछ इस प्रकार से वेबसाइट दिखेगा। हालांकि मोबाइल में थोड़ा सा जो है आपको इधर उधर वेबसाइट जो है दिखेगा, लेकिन वही कंप्यूटर से ओपन करेंगे तो थोड़ा सा बड़ा दिखता है, अच्छा दिखता है। लेकिन आप यहाँ से भी फॉर्म को भर सकते हैं, अपने से भी भर सकते हैं। तो वीडियो को पूरा प्रॉपर देखिए ताकि आपको फॉर्म भरने में किसी प्रकार की मिस्टेक ना हो और आप जो है खुद से फॉर्म को भर सकें। मेरा यही मकसद है कि आपको अच्छे से गाइड करना ताकि आप खुद से फॉर्म को भर सकें। अब देखिए इस वेबसाइट पे आने के बाद से कुछ इस प्रकार से दिखेगा। आपको नीचे आना है, नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आपको अप्लाई फॉर एडमिशन का ऑप्शन मिलेगा। आप क्या करेंगे, इस पे क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे वेबसाइट थोड़ा सा लोड लेगा और यहाँ पे आपको देखिए इस प्रकार से इंस्ट्रक्शन खुलेगा। फॉर्म भरने से पहले आप जो है email ID, mobile number, admit card अच्छे से रख लेंगे अपने पास, एक फोटो हाफ रख लेंगे ताकि आपको फॉर्म भरते समय सारी जानकारी लगेगी। अब यहाँ पे इसको डिक्लेयर करना है, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे आपका इस प्रकार से देखिए एप्लीकेशन फॉर्म खुल जाएगा। अब देखिए यहाँ पे ना कई सारे जो है चीजें कट रही है, देख रहे हैं यहाँ पे। अब आपको नीचे आना है, यहाँ पे देखिए मोबाइल में थोड़ा सा यही दिक्कत होता है, लेकिन इसका भी उपाय है। क्या उपाय है, तो देखिए आपके मोबाइल में थ्री लाइन यहाँ पे होगा साइड में, यहाँ पे देखिए यहाँ थ्री लाइन है। आप क्या करेंगे, इस पे क्लिक करेंगे और यहाँ से एक ऑप्शन मिलता है डेस्कटॉप साइट, आप इसको इनेबल कर देंगे। जैसे आप इसको टिक कर देंगे ना, अब देखिए ये जो है आपका इस प्रकार से दिखना स्टार्ट हो जाएगा, देख रहे हैं ना। अब आप यहाँ जूम इन जूम आउट भी कर सकते हैं। तो इस तरह से आप देखिए आपका कितना स्मूथ दिखने लगा। अब जो है इस तरह से जूम इन जूम आउट भी कर सकते हैं और प्रॉपर एक पेज में आपका दिखना जो है स्टार्ट हो गया। सारा चीज यहाँ पे अच्छे से काम करना शुरू कर दिया। तो आपको सिंपल है, यहाँ थ्री लाइन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे इसको जो है इनेबल कर देंगे तो आपका डेस्कटॉप साइड में ये इनेबल हो जाएगा। अब जैसे यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ बोर्ड चूज करना है। आप अदर बोर्ड के भी हैं तो भी फॉर्म भर सकते हैं। यहाँ पे आपको क्या करना है, अपना बोर्ड चूज करना है। मान लीजिए आप बिहार बोर्ड से हैं तो बिहार बोर्ड यहाँ चूज करते हैं। सपोज बिहार बोर्ड चूज करते ही यहाँ पे आपको पूछ रहा है कि आप जो है सिलेक्ट ईयर, एग्जाम का ईयर, किस वर्ष आप उत्तीर्ण हुए हैं दसवीं क्लास, यहाँ पे आपको चूज करना है। फिर आपका जो है एग्जाम किस प्रकार का है, आप जो है एनुअल वाले हैं या कंपार्टमेंटल वाले। कंपार्टमेंटल का अगर आप एग्जाम देके पास किए हैं दसवीं तक कंपार्टमेंटल चूज करेंगे, नहीं तो सबको ही एनुअल चूज करेगा। इसके बाद से यहाँ पे आपको जो है रोल कोड लिखना है, रोल नंबर लिखना है, तो ये आपको पता ही होगा, आपके Admit Card पे होगा या मार्कशीट पे होगा। यहाँ पे आपको जो है एक यूनिक आईडी नंबर मांग रहा है। तो बिहार बोर्ड के जितने भी बच्चे हैं 2023 वाले, वो यहाँ पे यूनिक आईडी दे सकते हैं। यूनिक आईडी उनके जो है Admit Card के ऊपरी भाग में लिखा रहेगा, आप देखेंगे सबसे ऊपर वाला, मतलब जो है जो आपका जहां से आपका यूनिक आईडी, नाम, डेट ऑफ बर्थ ये चूज।
शुरू होता है ना, सबसे ऊपर में यूनिक आईडी होता है। मैं एग्जाम्पल मिलेगा तो मैं आपको दिखा दूंगा यहाँ पे। फिर यहाँ से आप कैलेंडर ओपन करेंगे और यहाँ से सबसे पहले क्या करेंगे, ईयर को कंफर्म करेंगे, ईयर चूज करेंगे अपना, या आपका डेट ऑफ बर्थ का ईयर क्या है। तो यहाँ से आप भगा भी सकते हैं इस तरह से, देख रहे हैं ना 2006, यहाँ पे मेरे को चूज करना 2006। तो इस तरह से हम क्या करेंगे, ईयर को भी यहाँ चूज कर लेंगे, डेट ऑफ बर्थ के ईयर को। उसके बाद से देखिए रोल कोड रोल नंबर जैसे आप लिखेंगे ना यहाँ पे, तो आपका नाम, फादर नेम, मदर्स नेम और टोटल मार्क्स में कितना आपको मिला हुआ, ये ऑटोमेटिक सारा चीज आ जाएगा। बिहार बोर्ड के जो सर्वर है ना वहां से फैच हो जाता है डाटा। अगर आप बिहार बोर्ड से दसवीं उत्तीर्ण है तभी आएगा। अगर आप यहाँ पे अदर बोर्ड के हैं, जैसे यूपी बोर्ड वाले बच्चे, सीबीएसई बोर्ड वाले, हरियाणा बोर्ड वाले, झारखंड बोर्ड वाले, अगर इंटर में एडमिशन लेना चाहते हैं बिहार के किसी विद्यालय में, तो उनका नहीं आएगा। उनको सारा चीजें मैनुअली भरना होगा और उनका रोल कोड डिसेबल हो जाएगा, यूनिक आईडी भी डिसेबल हो जाएगा। उनको बस रोल नंबर भरना होगा, अपना नाम, फादर नेम, मदर्स नेम। लेकिन बिहार बोर्ड वाले बच्चों के लिए ये यहाँ सुविधा है कि रोल कोड और रोल नंबर जैसे वो लिखेगा, उनका यहाँ पे जो है नाम, फादर नेम, मदर नेम और कितना में कितना नंबर मिला, ऑटोमेटिक ये फिल हो जाएगा। इतना आपको समझ में आ गया। सीबीएसई वाले भी ऐसे ही भरेंगे, सबको ऐसे ही भरेगा बिहार बोर्ड को छोड़ के। अब यहाँ पे आपको फोटो चूज करना है, तो यहाँ पे आपको अपलोड पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपका जो भी फोटोग्राफ है उसको आप चूज करेंगे। यहाँ पे देखिए मैंने चूज किया, डन किया, यहाँ देखिए फोटो आ गया। तो इस प्रकार से आपका फोटो आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ छह नंबर में आ जाना है। यहाँ पे आपको बताना है कि आपने जिस स्कूल से दसवीं उत्तीर्ण किया उसका विवरण भरना है। तो स्कूल का नाम यहाँ पे आपको भरना है। इसके बाद से देखिए रोल कोड रोल नंबर अगर बिहार बोर्ड से है ना तो ये भी ऑप्शन ऑटोमेटिक फिल हो जा रहा है। इसके बाद से स्कूल का एड्रेस जहां से आपने दसवीं उत्तीर्ण हुआ है उसको आपको यहाँ पे लिखना है। इसके बाद से यहाँ पे जो है डिस्ट्रिक्ट का नाम, किस जिला से आपने जो है दसवीं क्लास उत्तीर्ण किया हुआ है, ये आप यहाँ पे चूज करेंगे। इसके बाद से ज्वाइनिंग, देखिए ये चीज आप लोगों को काफी ज्यादा कंफ्यूजन हो रहा है। देखिए अगर जेनुअनली देखा जाए तो अगर आप 2023 में जो है मैट्रिक उत्तीर्ण है तो आप कब ज्वाइन किए होंगे, नौवीं में एडमिशन आपने लिया होगा, फिर नौवीं पढ़े होंगे, दसवीं पढ़े होंगे। तो देखा जाए एक तरह से तो यहाँ पे 2000 आपका इक्कीस होगा, ठीक है ना। लेकिन काफी सारे लोग बता रहे हैं 2022 भी हो जाएगा, तो इससे कोई दिक्कत नहीं है। इक्कीस बाईस दोनों में से कोई भी ऑप्शन आप चूज कर सकते हैं, कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं होने वाला इससे, ठीक है। अब यहाँ पे आपको जो है बोला जा रहा है कि ईयर ऑफ लिविंग, कब आप जो है स्कूल छोड़े हुए हैं, मतलब स्कूल से आपका पढ़ाई संपन्न हो गया है तो 2023 होगा, आप 2023 चूज कर लेंगे। इसके बाद से क्या आप जो है कस्तूरबा गांधी विद्यालय से पास हैं, अगर कस्तूरबा गांधी से पढ़ाई की है तो यस करेंगे, दसवीं नहीं की है तो नो करेंगे। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आप क्या हैं। अब यहाँ पे आपको सात नंबर में देखिए अपना जेंडर बताना है, मेल है कि फीमेल है। इसके बाद से अपना मदर टंग आपका हिंदी होगा यहाँ पे मदर टंगू। यहाँ पे आपका जो है नेशनलिटी बताना है, इंडियन आएगा। यहाँ पे आपको रिलीजन बताना है, हिंदू मुस्लिम क्या है। इसके बाद यहाँ पे आठ नंबर में आपको जो है अपना एड्रेस भरना है। तो सबसे पहले यहाँ राज्य चूज करेंगे, यहाँ डिस्ट्रिक्ट चूज करेंगे। तो यहाँ हम अपना राज्य चूज कर लेते हैं, राज्य चूज करते हैं, डिस्ट्रिक्ट आएगा, डिस्ट्रिक्ट अपना चूज करेंगे जो भी आप डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं। उसके बाद से आपको ब्लॉक आएगा, ब्लॉक आपको यहाँ पे अपना जो है चूज कर लेना है। ब्लॉक चूज करते हैं, यहाँ पे आपको देखिए यहाँ पे आपको हाउस नंबर या विलेज, यहाँ देख रहे हैं ना, जो शहर के लोग होते हैं वो अपना हाउस नंबर, स्ट्रीट, गली नंबर ये सब लिखते हैं, फ्लैट वगैरह। जो गांव के लोग हैं यहाँ पे विलेज, पोस्ट, थाना अच्छे से वो लोग लिख देंगे, इजीली यहाँ पे पूरा लिखेंगे। देखिए कैसे लिखना मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे वी आई एल विलेज, यहाँ जो भी आपका विलेज है लिख दिए, फिर कॉमा दे दिए, फिर यहाँ पोस्ट लिख देंगे इस तरह से जो भी है, फिर कॉमा देंगे, फिर थाना लिख देंगे इस तरह से। और सारा चीज कैपिटल में लिखा लिखना है, मैं यहाँ पे जो है स्मॉल में लिख दिया, मुझे गलती हो गई, सब चीज आपको कैपिटल में ही रखना है, ध्यान रहे, ठीक है ना। इस तरह से पूरा कैपिटल में सारा चीज लिखना होता है जो भी आप लिखेंगे, जो भी फॉर्म भर रहे हैं आप। यहाँ पे आप पिन कोड लिखना है, जो भी आपका पिन कोड है, एरिया का, गांव का पिन कोड, ये लिख देंगे। इसके बाद से यहाँ पे आपको जो है मोबाइल नंबर लिखना, मोबाइल नंबर सही से दीजिएगा और किसी एक मोबाइल नंबर को एक ही आवेदन में दीजिएगा। जैसे मान लीजिए कई सारे फैमिली के यहाँ क्या है ना, दो तीन बच्चे एडमिशन ले रहे हैं इंटर में, तो तीनों बच्चे के लिए तीन मोबाइल नंबर चाहिए। ये नहीं कि एक ही मोबाइल नंबर डाल के आप सबमिट करिए, नहीं, ऐसा नहीं, गलत चीज हो जाएगा। यहाँ पे अपना आधार नंबर लिख देना है, यहाँ पे देखिए आधार नंबर, और यहाँ पे जिनके पास आधार नंबर जो लिखेगा ना वो यहाँ टिक नहीं करेगा, ध्यान रहे। यहाँ लिखा हुआ है कि जिनके पास आधार कार्ड नहीं है वो इसको क्या करेगा, टिक करेगा। तो आपके पास आधार कार्ड है, आप यहाँ आधार नंबर लिख दीजिएगा, इसको टिक नहीं करना है, ठीक है। अब यहाँ पे नौ नंबर में आपको अपना कैटेगरी बताना है कि आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। तो यहाँ देखिए कई सारे कैटेगरी आपको आ रहे हैं। यहाँ देखिए जनरल है, बीसी है, एससी है, एसटी है, या कौन सी कैटेगरी से आप आते हैं, ईबीसी है, इकोनॉमिकली बैकवर्ड कास्ट है, ईडब्ल्यूएस है, सारा चीज यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है। ये पूछ रहा है कि आप जो है विकलांग है, अगर विकलांग है तो यस करिए, नहीं है तो नो करेंगे। इसकी वजह से यहाँ पे आपको ऑप्शन आ रहा है कि क्या आप ईडब्ल्यूएस से आते हैं, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन से आते हैं, तो आपके लिए स्पेशल अलग से ऑप्शन दिया हुआ है, यस नो में आपको बताना है, यस कर देंगे, नहीं है तो नो कर देंगे। यहाँ पे भी अगर आप मान लीजिए ईडब्ल्यूएस है तो ईडब्ल्यूएस आप चूज कर सकते हैं, तो दोनों ऑप्शन है। अगर आप ईडब्ल्यूएस नहीं है, आप जो है ईबीसी से आते हैं तो ईबीसी चूज करेंगे और इसको जो है क्या कर देंगे, नो कर देंगे इसको, ये वाला जो पूछ रहा है ऑप्शन ईडब्ल्यूएस वाला। अब यहाँ पे आपको जो है दसवें नंबर में कॉलेज का नाम आपको चूज करना है जहां आप एडमिशन लेना चाहते हैं। तो यहाँ देखिए आपको सबसे पहले क्या करना है, अपना जो है जिला चूज करना है कि किस जिला में आप अपना एडमिशन लेना चाहते हैं। तो यहाँ हमने मान लीजिए गोपालगंज चूज किया। अब गोपालगंज में जितने भी कॉलेज हैं वो सारा कॉलेज का नाम यहाँ पे आ जाएगा। देखिए आ गया। अब आपको देखना है कि आप जो है कौन से जो है विद्यालय में एडमिशन लेना चाहते हैं। एक चीज ध्यान देंगे, आपके जो मार्क्स हैं दसवीं क्लास में उसी के बेस पे सिलेक्शन होगा। पिछली वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था। तो दसवीं में परसेंटेज जिनका अच्छा है वो आंख बंद करके जहां भी रखना चाहता है ले सकता है। लेकिन कुछ ऐसे विद्यालय होते हैं जिनका कट ऑफ जो है हाई जाता है, ठीक है ना। तो कट ऑफ जिनका हाई जाएगा उस केस में क्या होगा ना कि आपको थोड़ा सा विद्यालय सोच समझ कर देना होगा। किनको, जिनका थोड़ा सा परसेंटेज कम है, पचास परसेंट से नीचे है, उनको थोड़ा कट ऑफ देख के फॉर्म भरना होगा। तो ऐसा कॉलेज चूज करिए, फर्स्ट वाला या दूसरा तीसरा, ऐसा कि आपका जो है कम कट ऑफ गया हो। उसके बाद यहाँ पे आपको स्ट्रीम चूज करना है। अब ये विद्यालय आपने चूज किया ना, तो इस विद्यालय में जो जो स्ट्रीम से पढ़ाई हो रही है वो सारा स्ट्रीम यहाँ खुल के आएगा, आर्ट्स, साइंस, Commerce या एग्रीकल्चर। तो कई सारे विद्यालय में एग्रीकल्चर नहीं होती है, कई सारे विद्यालय में Commerce नहीं होता है, तो इसलिए यहाँ पे इस विद्यालय में मैंने चूज किया तो नहीं आ रहा है। तो आपको देखना होगा। अब इसके लिए आपको होम पेज पे जाके एक बार चेक करना होगा किस किस विद्यालय में कौन कौन सी विषय होती है। अब यहाँ पे मैंने कर दिया चूज, सपोज अब यहाँ हम यस करेंगे ना, तो यस करते ही यहाँ पे आपको देखिए ये ऐड हो गया, देख रहे हैं ना, यहाँ पे ये वाला जो है ऐड हो गया। अब हम गोपालगंज में ही दूसरा लेना चाहते हैं तो हम फिर से एक चूज करेंगे और यहाँ पे हमको कौन सा लेना है, साइंस ही लेना है। अब यहाँ देखिए फिर ऐड ऐड, इस यहाँ पे देख रहे हैं ना पिंक वाला जो बटन है, इस पे क्लिक करेंगे, देखिए एक और यहाँ पे ऐड हो गया। अगेन हमको इसी जो है जिला में एक और कोई कॉलेज लेना है तो हम अगेन इसको चूज करेंगे और यहाँ पे फिर से हम यहाँ ऐड करेंगे। इस तरह से हम बारी बारी से जो है जितना कॉलेज चाहे उतना ऐड कर सकते हैं। तो मैक्सिमम आपको जो है बीस चूज कर सकते हैं। अब मिनिमम जो है आप कम से कम दस कॉलेज की चॉइस करनी है। और एक चीज ध्यान रहे, ऊपर के जो चार आप कॉलेज चूज करेंगे ना उसी में ज्यादा चांस रहेगा आपका आने के लिए। ज्यादा चांस तो पहला दूसरा में रहता है, लेकिन किसी का कट ऑफ हाई जाएगा तो तीसरा उठा लेगा, चौथा भी उठा लेगा, पांचवा तक का जो है ज्यादा चांस रहता है कि उठाने का चांस रहता है। अगर नहीं उठाता है तो दूसरे जो है काउंसलिंग में आपका आ सकता है, मतलब दूसरे मेरिट लिस्ट में। तो इस तरह से आप दस कॉलेज को चूज कर लेंगे। फिर यहाँ पे आपको जो है टिक कर देना, यहाँ टिक करना, यहाँ टिक कर देना है। और जब दस कॉलेज यहाँ चूज कर लेंगे ना तो यहाँ पे आपको नो कर देना है। कहाँ पे, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अब आपको नो कर देना है, इस तरह से नो कर देंगे। और फिर यहाँ पे आपको जो है डिक्लेयर कर देना है। और डिक्लेयर करने के बाद से यहाँ बटन जो है ग्रीन में इनेबल हो जाएगा। साढ़े तीन सौ रुपये जमा करने हेतु कृपया यहाँ क्लिक करें। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे। जैसे आप यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे, आपका इस प्रकार से देखिए ऑप्शन आएगा कि आपका एप्लीकेशन फॉर्म सेव हो चुका, आपका एप्लीकेशन नंबर ये है और आपके मोबाइल पर ओटीपी सेव किया गया है। E password not receive then forget password. देखिए इस प्रकार से आपको आएगा ऑप्शन। कभी कभी क्या हो रहा है ना कि आगे कंटिन्यू भी हो जा रहा है और कभी कभी इस तरह से आ रहा है। कभी कभी ये भी आ रहा है कि आपका फॉर्म नॉट सेव्ड दिखा रहा है। तो उस केस में क्या होगा ना, आपको क्लोज करके दोबारा से यहाँ पे क्या करना होगा, आपको सेव करेंगे तो अगेन आपका ये वाला ऑप्शन खुल के आ जाएगा। अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है तो इससे इस तरह से एरर आ रहा है तो एरर को क्लोज करिए, एक बार डिटेल्स को वेरीफाई करिए, फिर से वही वाला प्रोसेस दोहराइए, ठीक है ना। बैक जाने की आवश्यकता नहीं है आपको। तो हम यहाँ पे जो है एप्लीकेशन नंबर रिसीव्ड हो चुका, हम इसे नोट कर लेते हैं और उसके बाद हम इसे क्लोज करेंगे। क्लोज करते ही अब हमको ये रीडायरेक्ट कर दिया, देखिए कहाँ पे, अभी हमको कहाँ लेके गया, ओटीपी वाले ऑप्शन पे लेके चला आया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो है ओटीपी को लिखेंगे। ओटीपी वेरीफाई करते हैं फ्रेंड्स, आपका जो है कंप्लीट हो जाता है रजिस्ट्रेशन और आपके मोबाइल पे तुरंत जो है एक यूजर आईडी पासवर्ड भी इनके द्वारा भेज दिया जाता है। उस यूजर आईडी पासवर्ड को आप नोट करके सुरक्षित रख लीजिएगा। अगर कुछ भी गलती होगा तो उसी से लॉगिन करके आप जो है आगे सुधार कर सकते हैं, या पेमेंट आपका नहीं हो पाता है कंप्लीट तो उसी यूजर आईडी पासवर्ड से लॉगिन करके दोबारा पेमेंट का प्रोसेस कर सकते हैं। तो यूजर आईडी पासवर्ड आपको तुरंत मिल गया होगा ओटीपी वेरीफाई करते ही। अब यहाँ पे देखिए, जैसे ओटीपी वेरीफाई करके आगे प्रोसेस करेंगे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे। वहां पे आएगा एक जो है सहज का ऑप्शन, तो सहज वाला उनके लिए है जो सहज का आईडी लिए हुए हैं वो लोग फॉर्म भरेंगे सहज वाला ऑप्शन चूज करके। दूसरा ऑप्शन आएगा आपका सब पैसा का, तो सब पैसा आपको चूज करना है। सब पैसा चूज करते ही आपको रिडायरेक्ट कर देगा पेमेंट गेटवे पे। वहां पे आपको कई सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, कार्ड का, नेट Banking का, कोई भी ऑप्शन के माध्यम से आप पेमेंट को जमा करेंगे साढ़े तीन सौ रुपया। और उसके बाद जो है फाइनल प्रिंट आउट आप क्या करेंगे, निकाल लेंगे। तो इस प्रकार से फ्रेंड्स आपको जो है इंटरमीडिएट में एडमिशन के लिए फॉर्म को अप्लाई करना। अभी आपको फॉर्म भरने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी, आसानी से फॉर्म फिलअप हो रहे हैं। अगर आपको ड्राफ्ट आपका जो है फॉर्म ड्राफ्ट नॉट सेव्ड लिख रहा है ना, तो उसको कोई दिक्कत नहीं होगा, उसको क्लोज करिए जो एरर आ रहा है, फिर दोबारा से उसी पे क्लिक करिए सेव करने के लिए, मतलब प्रोसेस पर पेमेंट पे, तो आपका आगे प्रोसेस हो जाएगा और एक जो है यूनिक आईडी भी जनरेट हो जाएगा, जैसे ही आप मैंने आपको दिखाया ही आप देखे थे। तो इस प्रकार से फ्रेंड्स आपको फॉर्म को भरना है। अब जो मैंने आपको बताया ना कॉलेज लिस्ट कैसे आपको जो है देखना है तो इसके लिए आपको फिर होम पेज पे आएंगे और यहाँ देखिए पिछले साल का कट ऑफ यहाँ पे आपको दिया हुआ है। तो फर्स्ट कट ऑफ सिलेक्शन में आपको यहाँ जाना है और यहाँ पे आपको जो है अपना जो है देखिए दो ऑप्शन है कि वैसे आवेदक जो जिस परीक्षा उसी विद्यालय से उत्तीर्ण किया है तो वो चूज करेगा, और जिन्होंने किसी अन्य विद्यालय से उत्तीर्ण किया हुआ है और अन्य विद्यालय में एडमिशन लेना चाहते हैं तो दूसरा वाला ऑप्शन को चूज करेंगे यहाँ पे। और यहाँ पे आपको चूज करना है अपना डिस्ट्रिक्ट, जिस डिस्ट्रिक्ट से आप एडमिशन लेना चाहते हैं। सर्च पे क्लिक करेंगे तो सभी विद्यालय का लिस्ट का नाम आ जाएगा और यहाँ पे दिखाएगा कि उस विद्यालय में किस किस विषय की पढ़ाई होती है। देखिए यहाँ पे दिखा रहा है ना, साइंस, आर्ट्स, Commerce, सारा चीज यहाँ दिखाएगा। एग्रीकल्चर का भी यहाँ पे देखिए सीट है, तो उसमें दिखाएगा कि किस साल मतलब जो है कितना परसेंट के साथ आपका मेरिट बना था। इस तरह से आप क्या करेंगे देख सकते हैं और उसी के हिसाब से आप यहाँ पे पहला प्रेफरेंस, दूसरा प्रेफरेंस, तीसरा प्रेफरेंस, इस तरह से दस जो है कॉलेज का लिस्ट आप चूज कर लेंगे तो आपको ज्यादा चांस होगा सिलेक्शन होने का कि जिसका लो कट ऑफ होता है और आपका परसेंटेज उससे मैच कर रहा है तो आसानी से आ जाएगा। जैसे मान लीजिए आपका जो है सत्तर परसेंट है और आप जो है सामान्य से आते हैं, अड़सठ परसेंट इस विद्यालय का कट ऑफ है तो आपका सत्तर परसेंट है, तो ये कॉलेज को पहले रखेंगे ना तो आपका इजीली जो है सिलेक्शन हो जाएगा। जाति वाइज भी आपको देखना होगा कि किस जाति का कितना कट ऑफ गया है। तो इस तरह से फ्रेंड्स मैंने आपको जानकारी दिया कि कैसे आपको जो है OFSS इंटर एडमिशन के लिए फॉर्म को अप्लाई करना है मोबाइल फोन से। अगर आपको दोबारा लॉगिन करना है, पेमेंट फेल हो जाता है तो यहाँ पे देखिए स्टूडेंट लॉगिन का ऑप्शन मिलता है, आप इस पे क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे आपको जो है अपना मोबाइल नंबर यहाँ लिखना है, जो आपको पासवर्ड प्राप्त हुआ है वो पासवर्ड यहाँ लिखेंगे और यहाँ लॉगिन का बटन मिलेगा, लॉगिन कर लेंगे। अगर आपको पासवर्ड प्राप्त नहीं हुआ है, एप्लीकेशन जनरेट हो गया है और आपका जो है किसी कारणवश फॉर्म कंप्लीट नहीं हुआ है तो आप फॉरगेट पासवर्ड पे क्या करेंगे, क्लिक करेंगे और यहाँ पे अपना application number, mobile number, get OTP पे क्लिक करेंगे, ओटीपी तुरंत जाएगा, ओटीपी को लिख के लॉगिन कर सकते हैं। तो आप जो है लॉगिन हो जाएंगे, पासवर्ड भी यहाँ पे ऑप्शन आएगा चेंज करने के लिए, या पासवर्ड इनके द्वारा मैसेज भी कर दिया जाएगा। तो ये मैंने कंप्लीट प्रोसेस मैंने बताया आपको कि कैसे फॉर्म को भरना है step by step. Next video किसके ऊपर चाहिए आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, मैं अवश्य कोशिश करूंगा उसके ऊपर वीडियो लाने के लिए। कोई भी डाउट्स हो रहा है, कमेंट हो रहा है, आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए, जिससे हम जो है इस टॉपिक को कवर कर सके और आपको हमेशा मदद कर सकें कि जो है कैसे फॉर्म भरना है, क्या प्रोसेस है। क्योंकि वेबसाइट बिहार सरकार की आप सबको ही पता है, एरर हमेशा आते रहती है, क्या पता कल एरर आ जाए, परसों एरर आ जाए, अभी भर रहे हैं अभी एरर आ जाए, तो इस तरह से एरर आते रहती है बिहार सरकार की वेबसाइट में। कोई आ, ये नया बात नहीं है, बहुत पुरानी बातें हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, हमें दीजिए जय हिंद।